हेलो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। आज आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ crispy paneer स्टिक्स। इतने ज़्यादा मज़ेदार लगते हैं और उसके साथ हम शेयर करेंगे एक चीज़ वाली डिप जो कि इसके साथ बहुत परफेक्टली जाती है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। बड़ी आसान सी रेसिपी है और बहुत ज़्यादा क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट बनती है। तो चलिए पहले तो देख लेते हैं कि हमें क्या क्या चीज़ें चाहिए। यहाँ पे देखिए मैंने 250 ग्राम से ज़्यादा paneer लिया है, उनको स्टिक्स में कट कर लिया है। स्टिक्स में कट करने के बाद इसमें हम स्वाद अनुसार से थोड़ा कम नमक डालेंगे, थोड़ा एक छोटा पिंच हम डालेंगे काला नमक। यहाँ पे मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच भुने हुए ज़ीरे का पाउडर, पाव चम्मच डालेंगे रेड चिली पाउडर, आप चाहो तो ज़्यादा भी डाल सकते हो, पिंच भर डालेंगे हल्दी। यहाँ पे आधा चम्मच मैं यूज़ कर रही हूँ चाट मसाला, याद से डालना बहुत स्वाद लगता है। पाव चम्मच से भी कम हम डाल रहे हैं आमचूर पाउडर, क्योंकि खटास ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। यहाँ पे तीन टेबलस्पून ऑयल मैंने अच्छे से डाल दिया, जिससे कि हमारे जो मसाले हैं वो paneer में अच्छे से स्टिक हो जाए। फिर इनको अगर आप चम्मच से चाहो तो चम्मच से मिक्स कर दो या फिर हाथों से मिक्स कर सकते हो। अच्छे से इसे मैरिनेट करके साइड में रख देना है। तब तक हम क्या कर लेते हैं, इसको रेस्ट आपको एटलीस्ट पंद्रह से बीस मिनट कराना है, जिससे कि paneer ना अच्छे से मसालों में मैरिनेट हो जाए। तो इसे साइड में रख देते हैं और हमारी डिप की तैयारी कर लेते हैं। डिप के लिए यहाँ पे मैंने लिया है थोड़ा सा धनिया पत्ता, एक तीखी हरी मिर्च, थोड़ा सा paneer बचा हुआ जो था, तीन क्यूब्स देख लो, एक छोटे छोटे तीन क्यूब्स लिए हैं। दो क्यूब्स हम लेंगे चीज़ और चिली फ्लेक्स लेंगे हम एक चम्मच। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। बड़ी इजी सी रेसिपी है। यहाँ पे सारी चीज़ों को एक साथ ही इसमें डाल दो। स्वाद अनुसार से थोड़ा कम नमक डालना, एक चम्मच दही ज़रूर याद से डालना स्मूथ टेक्सचर के लिए। और ये हमारा डिप बन के बिल्कुल रेडी है। आप इसे ब्रेड के साथ भी खा सकते हो, बहुत स्वाद लगता है। अब कोटिंग की, की तैयारी कर लेते हैं। कोटिंग के लिए यहाँ पे मैंने थ्री टेबल स्पून मैदा और थ्री टेबल स्पून मैंने लिया है कॉर्नफ्लावर का आटा, और उसमें मैंने डाल रही हूँ पाव चम्मच से भी कम ब्लैक पेपर और थोड़ा सा मैंने डाला है इसमें आमचूर पाउडर। ठीक है, तो इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद हम इसे अच्छे से कोट करेंगे। अब मैं आपको हमेशा बताती रहती हूँ कि हमेशा चीज़ें गर्म तेल में तलिएगा, एकदम धीमी आंच पे मत तलिएगा। इसका रीज़न क्या है आज मैं आपको वो मिस्टेक बता दिखाती हूँ। ठीक है, तो ये ना मैं किट्टू के लिए फ्राई कर रही हूँ। तो किट्टू को ना क्रिस्पी वाला लेयर नहीं चाहिए था, उसको सिर्फ ऐसे सॉफ्ट वाले चाहिए थे। तो तेल गरम नहीं था। यहाँ तेल मैंने मीडियम हाई फ्लेम पे गरम किया था और ये देखिए जैसे ही मैंने स्टिक्स डाले हैं, सारा जो हमारा कोटिंग था मैदे और कॉर्नफ्लावर का वो पूरा मेल्ट होके तेल में फैल गया है। इसीलिए मैं हमेशा बोलती हूँ जब भी आपको कोई क्रिस्पी फ्राई बनाना हो ना तो एकदम हाई फ्लेम पे बनाना, क्योंकि जो कोटिंग है ना वो मेल्ट हो जाती है अगर आपका तेल का टेम्परेचर थोड़ा भी कम हुआ तो। तो ये देखिए मैंने ये निकाल दिए हैं। वैसे भी किट्टू को सॉफ्ट और ज़्यादा कोटिंग नहीं पसंद है तो ये उसको चल जाएंगे, बट ये मिस्टेक आप मत किया कीजिए। That's why मैं हमेशा बोलती हूँ कि एकदम कड़कते भड़कते तेल में हमेशा फ्राई किया करो। तो यहाँ पे हमें कॉर्नफ्लेक्स लेने हैं। एक कटोरी मैंने कॉर्नफ्लेक्स लिए हैं। अब ये जो हमने मैदा और हमारा कॉर्नफ्लावर था ना, उसको पानी से मिक्स करके एक अच्छा सा पतला सा, थोड़ा थिक थोड़ा पतला बैटर बनाना है। ये देखिए ऐसा बैटर बनना चाहिए, ठीक है। रनी रनी सा बैटर है बट बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं है। इसमें हम डालेंगे हमारे paneer स्टिक्स। paneer स्टिक्स को अच्छे से हम कोट करेंगे। इसमें कोट करने के बाद हम कॉर्नफ्लेक्स में इसे कोट करेंगे और एकदम कड़कते भड़कते तेल में हम इसे फ्राई करेंगे। ये देखिए कॉर्नफ्लेक्स सारी जगहों से लग जाने चाहिए। कॉर्नफ्लेक्स की चूरी आपको बनानी है हाथों से, एकदम फाइन चूरी बनाना, मिक्सी ग्राइंडर में मत चलाना, हाँ तो वो तो बहुत ज़्यादा फाइन हो जाती है, हाथों से ही करना। वो के एफ सी वाले जैसे क्रिस्प होते हैं ना, वैसे क्रिस्प आ जाते हैं। देखिए मेरी तेल की हालत क्या ख़राब हो गई है। तो अब ना फिर मैं दूसरे वाले बैच को भी अच्छे से इसमें कोट कर रही हूँ और हाई फ्लेम पे हम इन्हें तलने वाले हैं, ठीक है। एकदम फटाफट से आपको प्रोसीजर करनी है। चाहो तो ना पहले जो घोल बनाया ना उसमें पहले ही डिप करके रख दो और बाद में कॉर्नफ्लेक्स के इसमें डिप करना। और क्राउडेड मत करना तेल को, क्राउडेड करते हो ना आप तेल को, मतलब बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे स्टिक्स एक ही बार में डाल दोगे तो तेल का टेम्परेचर अपने आप ही कम हो जाएगा, कम हो जाएगा तो सारी चीज़ें मेल्ट होकर फिर से फैल जाएंगी। ये देखिए थोड़े थोड़े से आप कॉर्नफ्लेक्स देख रहे होगे तैर रहे हैं, वो एक्चुअली इसमें से छूटे नहीं है, वो डालते वक्त ही मेरे जो हाथों पे लगे हुए थे ना वो उसमें तेल में चले गए हैं। तो ये देखिए निकाल लिए हैं और इतना सुंदर कलर आता है। बट पहले जो मैंने आपको दिखाया ना मैदे और उसमें मैंने जो तले थे और उसका थोड़ा थोड़ा जो मैदा और कॉर्नफ्लावर था वो तेल में मेल्ट हो गया ना, वो थोड़ा सा स्टिक हो रहा है, इसलिए थोड़े से ब्लैक डॉट दिख रहे होंगे आपको। बट अगर आप बिना एकदम शुद्ध तेल में इसे तलोगे ना तो एकदम सुनहरा सा गोल्डन सा बहुत ब्यूटीफुल कलर आएगा, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। रेसिपी अच्छी लगी तो like share and subscribe to my channel. खाते रहिएगा, खुश रहिएगा, अपना ख्याल रखना। Bye bye everyone.